जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में बताने जा रही हूँ तुला राशि का कैसा रहेगा जुलाई का राशिफल, कैसा रहेगा जुलाई का महीना, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, पढ़ाई में मन लगेगा, रिलेशनशिप में कोई परेशानी तो नहीं आएगी, वैवाहिक जीवन खुशहाल होगा, नौकरी में प्रमोशन मिलेगा, क्या मेरा व्यापार जुलाई के महीने में मुझे लाभ देगा, मेरा विदेश योग बनता है, बहुत समय से परेशान हूँ विदेश जाने के लिए, क्या जुलाई के महीने में योग बनेंगे, और ऐसे कौन से उपाय हैं जो मुझे जुलाई के महीने में ज़रूर करने चाहिए जिससे कि मेरे जीवन में जो परेशानियां उत्पन्न हो रही हैं वो दूर हो। ये सभी प्रश्न आपके मन में ज़रूर उठते होंगे। तो यदि आपकी तुला राशि है, तुला लग्न है या आपके नाम से तुला राशि बनती है तो आज का वीडियो आपके लिए है और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें जिससे आपको ज्योतिष, वास्तु, अंकशास्त्र और अपने धर्म से संबंधित सभी वीडियोस देखने को मिलें और आप उनसे लाभ उठा सकें। तुला राशि का कैसा रहेगा जुलाई का महीना? सब कुछ गोचर स्थिति के अनुसार ही हमारे जीवन में होता है। हमारे जीवन की अच्छी घटनाएं जो हमें खुशी देती हैं, हमारे जीवन की वो घटनाएं जो हमें दुख और परेशानियां देती हैं, सब गोचरीय स्थिति के अनुसार होता है। हमारी जन्म पत्री में जो योग बनते हैं वो योग यदि अच्छे हैं तो गोचर आने पर हमारे जीवन में अच्छा होता है और यदि हमारे जन्म पत्री में वो योग खराब बन रहे हैं तो गोचर के योग बनने पर हमारे जीवन में परेशानियां उत्पन्न हो जाती हैं। तो आइए जानते हैं तुला राशि की गोचरीय स्थिति किस प्रकार से है। तुला राशि के लग्न में केतु गोचर कर रहे हैं, पंचम भाव में शनि गोचर कर रहे हैं, छठे घर में गुरु बृहस्पति गोचर कर रहे हैं, सप्तम भाव में मंगल और राहु गोचर कर रहे हैं, अष्टम भाव में शुक्र गोचर कर रहे हैं, नवम भाव में सूर्य और बुध गोचर कर रहे हैं। अब गोचर स्थिति के अनुसार कैसा रहेगा आपका जुलाई का महीना, तो आइए सबसे पहले जानते हैं लग्न यानी कि आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो यहाँ लग्नेश यानी कि जो लग्न के स्वामी हैं लग्नेश अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं, लगन में केतु बैठे हैं। तो ऐसी स्थिति में जुलाई के महीने में स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां आपको आ सकती हैं। गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है, पेट दर्द, पेट में इन्फेक्शन होने की संभावना बन रही है। इसलिए जुलाई के महीने में खाने पीने का विशेष तौर पर ध्यान रखें, क्योंकि केतु है तो केतु परेशानी उत्पन्न ज़रूर करेगा।
कैसी रहेगी विद्या जुलाई के महीने में? तो विद्या यानी कि पढ़ाई हम देखते हैं पंचम भाव से। पंचम भाव के स्वामी शनि पंचम में ही गोचर कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में आप मन लगाकर पढ़ाई करेंगे, आपका मन पढ़ाई में बहुत लगेगा। और जो लोग C A, C S, I S, I P S, U P S C का एग्ज़ाम दे रहे हैं, उनके लिए तो जुलाई का महीना बहुत ही अच्छा रहने वाला है। एग्ज़ाम है तो एग्ज़ाम भी ज़रूर क्लियर होगा। तो स्टडीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से जुलाई का महीना बहुत अच्छा है। लव रिलेशनशिप कैसी रहेगी जुलाई के महीने में? तो लव रिलेशनशिप के लिए भी हम पंचम भाव को ही देखेंगे। और पंचम भाव का स्वामी पंचम में ही गोचर कर रहा है, तो ऐसी स्थिति में आपकी रिलेशनशिप जुलाई के महीने में बहुत अच्छी रहेगी। एक दूसरे को समझ कर चलेंगे, एक दूसरे की केयर करेंगे, बहुत अच्छे से जुलाई का महीना व्यतीत करेंगे। यहाँ तक कि अपने विवाह की प्लानिंग भी करेंगे कि किस तरीके से हमने घर में बात करनी है, कब शादी करनी चाहिए, घर वालों की सहमति लेनी है, इस पे आप विचार विमर्श ज़रूर करेंगे। कैसा है वैवाहिक जीवन, वैवाहिक सुख है या नहीं जुलाई के महीने में? तो यहाँ आप सप्तम भाव से देखेंगे वैवाहिक सुख। सप्तम के स्वामी सप्तम में ही गोचर कर रहे हैं, पर राहु के साथ गोचर कर रहे हैं। मंगल और राहु की युति आपके जीवन में परेशानियाँ उत्पन्न करेंगी। जुलाई के महीने में छोटी-छोटी बातों को लेकर गुस्सा होना, छोटी-छोटी बातों को लेकर शक करना, छोटी-छोटी बातों के लेकर लड़ाई झगड़ा करना, इस तरीके का जुलाई का महीना आपका माहौल बनेगा। परिवार का माहौल आपकी वजह से ख़राब हो जाएगा, क्योंकि आप बात-बात पे अपने पार्टनर पे शक करेंगे। आपको ये लगेगा कि मेरे अनुसार चलें, पर ऐसा पॉसिबल नहीं है। जुलाई के महीने में आपको अपना वैवाहिक जीवन बचा कर रखना है, बहुत सोच समझ कर चलना है, उपाय ज़रूर करने हैं। और ये उपाय मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगी। इन उपायों को आप ज़रूर करना, जिससे आपके वैवाहिक सुख में किसी प्रकार की कोई कमी ना आए। कैसा रहेगा जुलाई का महीना नौकरी और व्यापार की दृष्टि से? तो भाग्य के स्वामी भाग्य में गोचर कर रहे हैं, लाभ के स्वामी भी भाग्य में गोचर कर रहे हैं। भाग्य और लाभ का बहुत अच्छा योग बन रहा है। तो ऐसी स्थिति में जो लोग बहुत समय से नौकरी के लिए परेशान चल रहे थे, उनको अपनी इच्छा अनुसार नौकरी नहीं मिल रही थी या इच्छा अनुसार पद नहीं मिल रहा था, तो जुलाई का महीना बहुत अच्छा है। प्रयास करिए, आपको ज़रूर अपनी इच्छा अनुसार नौकरी और उसका पद मिलेगा। जो लोग प्रमोशन के लिए बहुत समय से परेशान हो रहे थे, प्रमोशन होते होते रुक रहा था, तो आपके प्रमोशन के भी पूरे योग बन रहे हैं। व्यापारियों को व्यापार में अच्छा खासा मुनाफा होता दिखाई दे रहा है। आपको व्यापार में तरक्की और लाभ मिलेगी।
जून के महीने में आप कोई अन्य कार्य भी शुरू करेंगे, ऐसा योग बन रहा है और आपके परिवार में शुभ मांगलिक कार्य भी होगा। यहाँ पर विदेश योग भी बन रहा है। ऐसी स्थिति में जो लोग विदेश जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं, उनके योग बन रहे हैं। जो लोग विदेशी कंपनी में नौकरी करना चाहते हैं, मल्टीनेशनल हो, इंटरनेशनल हो, कंपनी में जॉब करने के योग बन रहे हैं। और जो लोग विदेश से व्यापार करने की सोच रहे थे पर अभी तक नहीं कर पा रहे थे, तो जुलाई में बहुत अच्छा योग है, आप विदेश से कार्य कर सकते हैं। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम है, बहुत अच्छा चलेगा जुलाई के महीने में। तो जुलाई का महीना आपका नौकरी और व्यापार की दृष्टि से बहुत अच्छा रहेगा। कैसी रहेगी धन की और आर्थिक स्थिति जुलाई के महीने में? तो जब भाग्य आपका पूर्ण रूप से साथ दे रहा है और लाभ भी हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में धन की स्थिति तो अच्छी होनी ही है। और जब धन की स्थिति अच्छी होती है तो आर्थिक स्थिति भी अच्छी हो जाती है। तो जुलाई के महीने में धन और आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी रहेगी। अब ऐसे कौन से उपाय हैं जो आपको जुलाई के महीने में ज़रूर करने चाहिए? तो बताने जा रही हूँ वो महत्वपूर्ण उपाय जिसको आप करेंगे तो आपके जीवन में धन हो, आर्थिक स्थिति हो, पारिवारिक सुख हो, वैवाहिक सुख हो, विद्या हो, स्वास्थ्य हो, किसी भी तरीके की परेशानी हो, निश्चित ही दूर होगी। करना है पूरे नियम और विश्वास के साथ। क्या है उपाय? आपने जुलाई के महीने में शुक्रवार के दिन से इसे शुरू करना है। माँ लक्ष्मी के आगे गाय के घी का दिया जलाएंगे, उसमें दो फूल वाली लौंग डालेंगे, माँ को इत्र अर्पित करेंगे, कनक धारा और सिद्ध कुंजिका स्रोत का रोज पाठ करेंगे। पाठ करने के बाद माँ को पांच मेवे का या पांच मेवे की खीर का भोग लगाएंगे। यहाँ पर आपको जो समस्या आ रही है उसको दूर करने की कामना करेंगे। शुक्रवार से शुरू करके रोज़ करना है ये उपाय। जो इत्र आप माँ को अर्पित करेंगे उसे बाद में स्वयं इस्तेमाल कर लें। इस उपाय को करने से आपके जीवन के सभी कष्ट दूर होंगे। तो मित्रों, उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। अपने चैनल Astrofriend Anshu को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी डेली अपडेट्स रहते हैं। डेली का राशिफल होता है, डेली का पंचांग होता है, बहुत यूज़फुल काम के टिप्स होते हैं। तो करिए फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।